Hello friends, welcome back to this YouTube channel जिसका नाम है साइलेंट CiVL और मेरा नाम है विकास। तो फ्रेंड्स यहाँ पे EIL यानी कि इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड, ये एक नवरत्न company है और यहाँ से वैकेंसी निकल के आ रहा है for the post of junior draftsman. तो यहाँ पे लगभग हर एक इंजीनियरिंग ब्रांच को कवर किया जा रहा है। तो यहाँ पे हर एक इंजीनियरिंग ब्रांच में आपको वैकेंसी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जूनियर ड्राफ्ट्समैन ग्रेड टू में आपको ट्वेंटी वैकेंसी देखने को मिल रहा है, जबकि जूनियर ड्राफ्ट्समैन ग्रेड वन में आपको थर्टी थ्री वैकेंसी देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपका क्वालिफिकेशन क्या चाहिए इस पोस्ट में अप्लाई करने के लिए, आपके पास क्या इसेंशियल क्वालिफिकेशन होना चाहिए। तो अगर आप तीन साल का डिप्लोमा कर रखे हो रिलेवेंट ब्रांच से, देन आप यहाँ पे एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे एक मेजर बात यह है कि आपके पास एक साल का ऑटो कार्ड में एक्सपीरियंस होना चाहिए रिलेवेंट ब्रांच से, तब जाकर आप यहाँ पे एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर पाएंगे। समझ गए? तो चले फ्रेंड्स आपको यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है उसके ऊपर बात करते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अभी मैं EIL का जो अप्लाइंग सेक्शन है जहां से ये फॉर्म आपको अप्लाई करना है वहां पे मैं अभी हूं। आपको यहाँ पे कैसे आना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसका लिंक दे रखा हूं, वहां पे क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट यहाँ पे पहुंच जाएंगे। तो यहाँ पे पहुंचने के बाद देखिए यहाँ पे आप पर्टिकुलर जो पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हो, तो यहाँ पे देखिए सपोज हमें यहाँ पे draftsman grade two general civil इस पोस्ट में अप्लाई करना है। तो हमें क्या करना है, सिंपली इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद देखिए अभी ये लोडिंग हो रहा है। लोडिंग होने के बाद इस पोस्ट के ऊपर अप्लाई करने का जो प्रोसीजर है वो शुरू हो जाएगा। तो उसके बाद देखिए फ्रेंड्स आपके सामने ऐसा कुछ शो करने लगेगा। यहाँ पे देखिए post selected junior draftsman grade two discipline selected junior draftsman grade two general civil. Okay, तो यहाँ पे देखिए Email आईडी आपको यहाँ पे प्रोवाइड करना है। तो आपको यहाँ पे आपका वैलिड Email आईडी प्रोवाइड कर देना है। और उसके बाद यहाँ पे देखिए are you an EIL employee, तो अगर आप यहाँ पे EIL का एम्प्लॉई हो तो आपको यहाँ पे सिंपली येस के ऊपर क्लिक करना है। अगर नहीं हो तो आपको यहाँ पे नो के ऊपर क्लिक करना है। और अगर आप यहाँ पे येस के ऊपर क्लिक करते हो तो आपके सामने ऐसा कुछ पॉपअप शो करने लगेगा। तो आपको यहाँ पे सिंपली ओके के ऊपर क्लिक करना है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे अभी लोडिंग हो रहा है। और उसके बाद यहाँ पे आपका जो एम्प्लॉय नंबर है उसको आपको यहाँ पे एंटर करने के लिए बोला जा रहा है। लेकिन अगर आप एम्प्लॉय नहीं हो तो आपको यहाँ पे सिंपली नो के ऊपर क्लिक करना है। समझ गए? तो अभी मैं यहाँ पे नो के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद देखिए क्या होता है। और यहाँ पे देखिए लोडिंग होने के बाद यहाँ पे हमारे सामने जो पर्सनल डिटेल्स का जो पेज है वो ओपन होकर के हमारे सामने आ चुका है। तो यहाँ पे हमें अभी क्या करना है, यहाँ पे देखिए कैटेगरी, आपका कैटेगरी क्या है, जनरल है या फिर ओबीसी है या फिर एससी है एसटी है, जो भी आपका कैटेगरी है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको आपका रिलीजन पुट करना है। आपका रिलीजन क्या है, हिंदू है, मुस्लिम है, जो भी आपका रिलीजन होगा वो आपको यहाँ पे चूज करके पुट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे डिजेबिलिटी, अगर आपके पास डिजेबिलिटी है यानी कि अगर आप पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से बिलोंग्स करते हो तो आपको यहाँ पे डिजेबिलिटी में किस टाइप का डिजेबिलिटी आपके पास है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करके पुट करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए परसेंटेज ऑफ डिजेबिलिटी, तो कितना परसेंटेज ऑफ डिजेबिलिटी आपके पास है वो आपको यहाँ पे पुट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपका जेंडर क्या है, मेल है फीमेल है, जो भी है वो आपको यहाँ पे पुट करना है।
देन आपको यहाँ पे आपका नेम, फर्स्ट नेम आपको यहाँ पे डालना है, उसके बाद मिडिल नेम और उसके बाद आपको यहाँ पे लास्ट नेम डालना है। और उसके बाद यहाँ पे देखिए फादर्स नेम, आपका फादर्स नेम क्या है, मदर्स नेम क्या है, आधार कार्ड नंबर क्या है, उन सब चीजों को आपको यहाँ पे पुट करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए एड्रेस, तो इस बॉक्स में आपको यहाँ पे आपका एड्रेस पुट करना है। और उसके बाद यहाँ पे देखिए पिन कोड डाल देना है और यहाँ पे स्टेट, कौन सा स्टेट से बिलोंग्स करते हो वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करके पुट करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए मोबाइल नंबर, तो यहाँ पे आपको आपका मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे कैलेंडर से चूज करके पुट कर देना है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन डिटेल्स भरने के लिए आपके सामने पेज ओपन होकर के आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट आपको यहाँ पे आपका टेंथ डिटेल्स भरना है। तो यहाँ पे आपको टेंथ डिटेल्स क्या भरना है, यहाँ पे देखिए डेट ऑफ पासिंग, कौन सा डेट में आप यहाँ पे आपका मैट्रिकुलेशन पास किए हो उस डेट को आपको यहाँ पे कैलेंडर से चूज करके पुट करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूशन, तो आपका यहाँ पे जो स्कूल था वो कौन सा यूनिवर्सिटी या फिर इंस्टीट्यूशन के अंडर आता था वो आपको यहाँ पे उसका नाम पुट करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए कितना परसेंटेज मार्क्स आप स्कोर किए थे आपका टेंथ में वो आपको यहाँ पे पुट करना है। और यहाँ पे आपका मेन सब्जेक्ट सब क्या था आपका टेंथ में उसको आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, समझ गए। उसके बाद यहाँ पे देखिए सीनियर सेकेंडरी, तो यहाँ पे आपको आपका ट्वेल्थ डिटेल्स भरना पड़ेगा। तो यहाँ पे जैसे कि ट्वेल्थ का passing date, university name, percentage of marks और क्या क्या सब्जेक्ट था वो सब आपको यहाँ पे पुट करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए डिप्लोमा इन civil engineering, यानी कि आपका जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन डिटेल्स है वो आपको यहाँ पे नीचे भरना पड़ेगा। इतना सब कुछ करने के बाद, इतना भर देने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपली नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स आप अभी इस पेज पर पहुंच जाएंगे और यहाँ पे आपको आपका वर्क एक्सपीरियंस डिटेल्स देना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको ऑलरेडी बोल चुका हूँ कि यहाँ पे अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपके पास मिनिमम एक साल का ऑटो कैड फील्ड में एक्सपीरियंस होना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे आप कैसे एंटर करेंगे, यहाँ पे देखिए ऐड न्यू रिकॉर्ड, इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे क्या आता है, यहाँ पे देखिए नीचे आपको यहाँ पे आपका company नेम, कौन सा company में काम किए थे, कब से कब तक काम किए, डेट यहाँ पे पुट कर देना। उसके बाद यहाँ पे डेजिग्नेशन, तो वहां पे आपका डेजिग्नेशन क्या था, कितना पे स्केल में आप काम कर रहे थे, ग्रॉस एनुअल एमुलमेंट्स यानी कि आपको टोटल ग्रॉस सैलरी आपका एनुअली कितना बन रहा था। ओके, और उसके बाद यहाँ पे देखिए जॉब डिटेल्स, तो वहां पे आपका नेचर ऑफ ड्यूटी क्या था, किस टाइप का आपको काम करना पड़ रहा था, वो आपको यहाँ पे जॉब डिटेल्स में देना पड़ेगा, समझ गए। तो इतना सब कुछ करने के बाद, इसको फिलअप करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इंसर्ट, इसके ऊपर क्लिक करके आपको यहाँ पे इंसर्ट कर देना है, समझ गए। इतना इंसर्ट करने के बाद आपको क्या करना है, उसके बाद यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे देखिए ऊपर आपको यहाँ पे आ, जो एक्सपीरियंस आप यहाँ पे डिटेल्स भरे होंगे वो आपको यहाँ पे ऊपर शो करने लगेगा। और अगर आपके पास एक से ज्यादा एक्सपीरियंस है, कोई अदर company में भी अगर आप काम कर रखे हो तो ऐड न्यू के ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पे अदर एक्सपीरियंस भी भर पाएंगे, समझ गए। तो इतना भरने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपली नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। तो नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स अदर डिटेल्स में आप पहुंच जाएंगे। तो यहाँ पे आपको क्या फिलअप करना है, were you interviewed during the last year for the same level post. तो अगर आपका यहाँ पे इंटरव्यू हुआ है लास्ट ईयर में सेम पोस्ट के लिए तो आपको यहाँ पे येस मानना है, अगर नहीं हुआ है तो आपको यहाँ पे सिंपली नो के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए have you passed the minimum qualifying examination as applicable in the minimum period required. अगर आप यहाँ पे जो भी इसेंशियल क्वालिफिकेशन है क्या आप उसको पास किए हो, अगर किए हो तो आपको यहाँ पे सिंपली येस के ऊपर क्लिक करना है। Are you an ex serviceman, अगर आप एक्स सर्विसमैन हो तो आपको यहाँ पे सिंपली येस के ऊपर क्लिक करना है, अगर नहीं हो तो आपको यहाँ पे नो के ऊपर क्लिक करना है।
उसके बाद यहाँ पे देखिए friends mention briefly the organisation. तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इस लाइन में आपको बोला गया है कि अभी जो ऑर्गेनाइजेशन में आप काम कर रहे हो उस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कुछ डिटेल्स आपको यहाँ पे देने के लिए बोला जा रहा है और वहां पे आपका क्या पोजीशन है और आपका ऊपर का लेवल और नीचे का लेवल के बारे में आपको यहाँ पे कुछ इंफॉर्मेशन देने के लिए बोला जा रहा है, समझ गए। उसको आपको यहाँ पे टाइप करके लिखना पड़ेगा, समझ गए। उसके बाद यहाँ पे देखिए why you consider yourself suitable for the post, तो आप क्यों आपको आ, सोचते हो कि यहाँ पे आप सुइटेबल होंगे इस पोस्ट के लिए, आप क्यों अपने आप को सुइटेबल कैंडिडेट समझते हो, उसके बारे में आपको यहाँ पे कुछ लिखना है। ओके, तो इतना लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे देखिए अपलोड, तो यहाँ पे आपको कुछ अपलोड करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए फास्ट आपको यहाँ पे आपका फोटोग्राफ अपलोड करना पड़ेगा जिसका साइज 500 केबी से ज्यादा नहीं होना चाहिए और जेपीजी या फिर जेपीजी यानी कि फोटो फॉर्मेट में होना चाहिए। और यहाँ पे देखिए चूज फाइल करके आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, आपका फोटो जहाँ पे भी होगा उसको सिलेक्ट करके यहाँ पे अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। उसी तरह आपको यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड करना है, उसका साइज 250 केबी से ज्यादा नहीं होना चाहिए और फोटो फॉर्मेट में होना चाहिए। और यहाँ पे नीचे देखिए आधार कार्ड को भी आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा जिसका साइज हजार केबी से ज्यादा नहीं होना चाहिए और फोटो फॉर्मेट में या फिर पीडीएफ फॉर्मेट में आप उसको अपलोड कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे नीचे देखिए browse and upload all your relevant qualifying degree. Okay, तो यहाँ पे आपके पास जितना सारा क्वालिफिकेशन है, जो भी आपके पास क्वालिफाइंग डिग्री है उसका सर्टिफिकेट्स आपको यहाँ पे अपलोड करने के लिए बोला जा रहा है। जैसे कि आपका tenth, twelfth, ITI, diploma, graduation, जो भी आप किए हो, जितना सारा क्वालिफिकेशन आपके पास है उसका यहाँ पे डिटेल्स आपको अपलोड करना है। तो कैसे अपलोड करेंगे, आपको क्या करना है फ्रेंड्स, सब सर्टिफिकेट को एक पीडीएफ में डाल देना है। ओके, और यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी उसके साथ अटैच करना है। ओके, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, सब सर्टिफिकेट को एक पीडीएफ में डाल देना है और उसी पीडीएफ को आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। और यहाँ पे जो अपलोड करेंगे पीडीएफ उसका साइज 500 केबी से ज्यादा नहीं होना चाहिए और यहाँ पे जेपीजी या फिर जेपीजी यानी कि फोटो फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि पीडीएफ फॉर्मेट में आप यहाँ पे अपलोड कर देना। उसके बाद यहाँ पे देखिए browse and upload your category यानी कि आपका क्या सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे अपलोड करने के लिए बोला जा रहा है जिसका साइज 2000 केबी से ज्यादा नहीं होना चाहिए और पीडीएफ फॉर्मेट में या फिर फोटो फॉर्मेट में आप यहाँ पे चूज फाइल करके अपलोड कर सकते हो। तो इतना सब कुछ करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे क्या करना है, फिनिश, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पे सक्सेसफुली एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा।